So hello guys, welcome to the channel. I hope कि तुमने सब्सक्राइब कर लिया, अगर नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करो, बेल नोटिफिकेशन ऑन करो और इस वीडियो को जरूर शेयर कर देना, क्योंकि इस वीडियो में मैं वो नॉलेज पास ऑन करने वाला हूँ जो मुझे मेरे कोच ने दी थी, जो एक winger कैसे डोमिनेट कर सकता है गेम में, ठीक है। So I have played at a pretty high level, वो उसकी बात नहीं जाता है, बट मैंने अपनी करियर जो भी है वो सेंटर मिड winger ये ये सब टाइप में ही घुसाया है, मतलब गुजारा है।
क्या बोला तूने?
तो आज जानते हैं कि winger डोमिनेट कैसे करे। तुम जानते हो भाई Messi, Ronaldo, Neymar, Salah exceptional wingers, right? But ये एक ही रोल नहीं होते इनके। winger का रोल एक मल्टी डिसिप्लिनरी रोल है। अब कुछ कुछ लोग बोलते हैं विंगर्स स्पेशली सेल्फिश होते हैं, वो कुछ कुछ होते हैं, बाकी लोग जो एक लेवल पर पहुंचना चाहते हैं या एक लेवल अचीव करना चाहते हैं, वो विंगर्स स्पेशली सिंगल माइंडेड होते हैं और बैलेंस्ड होते हैं। उन्हें पता है कब खुद का गोल मारना है, कब अपने टीममेट्स को पास देना है, वो ऐसे ही सेल्फिशगिरी में नहीं जाते। तो एक winger की तरह डोमिनेट करने के लिए पहला स्टेप ये है कि आप स्कोर करो या क्रिएट करो। तो एक्सजी मतलब expected goals as expected number nine के बाद विंगर्स के होते हैं कि वो आजू बाजू में खेलते हैं। सो, यहां पर एक winger का बड़ा रोल ये हो जाता है कि वो स्कोर करे या क्रिएट कर कर दे अपने टीममेट्स को असिस्ट या गोल्स। या तो तुम असिस्ट करो या तो गोल मारो। तुम आधा मात्रा और के एग्जांपल ले सकते हो, यहाँ पर बंदा गोल नहीं मारता, हक देता है, बट क्रिएटिव आउटलेट उसका वो क्रॉसेस के साथ असिस्ट तो करता है, मतलब कुछ तो कंट्रीब्यूट कर रहा है बंदा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है अपनी टीम के लिए कि एक winger कंट्रीब्यूट कर रहा है गोल में, क्योंकि उसकी टीम को जीतने में आसानी हो जाती है ना फिर यार, इजी एज दैट। सेकंड है आप डिफेंसिव वर्क रेट निभाओ। अब डिफेंसिव वर्क रेट इस तरीके से कि अगर तुमने नहीं निभाया तो तुम्हारी टीम नाइन ऑन टेन हो जाएगी, स्पेसेस खुले छूट जाएंगे पीछे, तुम कैसे करोगे फिर? तो यहाँ पर डिफेंसिव वर्क रेट निभाना एक winger का बहुत एसेंशियल पार्ट बन जाता है, जिससे अगर नहीं कर पाया तो स्पेस छूटेगी, स्पेस छूटेगी, गोल पड़ने के चांसेस अपने ही टीम को बहुत ज्यादा हो जाते हैं। और इसीलिए ट्रैक बैक करना इज इंपॉर्टेंट. मॉडर्न गेम में तुम देखते हो बहुत सारे टीम्स अपने पूरे प्लेयर्स के साथ ट्रैक बैक करते हैं, जैसे कि बार्सिलोना, लिवरपूल, एफसी बायर्न म्यूनिख। तो ये बहुत ऐसी टीमें हैं, मैनचेस्टर सिटी, जो ट्रैक बैक करते हैं, अपने सब प्लेयर्स ट्रैक बैक करते हैं इनके। थर्ड, अपने अपोजिशन के डिफेंस में तूफान ला देना। अब ये मैं सबसे नहीं एक्सपेक्ट करता, ठीक है। ऐसे कुछ प्लेयर्स होते हैं जो नेचुरली बहुत गिफ्टेड होते हैं, बहुत, जो बस हर एक winger के पास, जो भी winger. तीसरा स्टेप है अपने अपोजिशन की डिफेंस में तूफान ला देना। अब ये हर एक प्लेयर के बस की बात नहीं है, इसे कुछ स्पेसिफिक प्लेयर्स चाहिए। बट जो विंगर्स करते हैं ना, अगर तुम winger खेल रहे हो, तुम्हारे पास टैलेंट है, ये जान लो, इसीलिए तुम winger पर टिके हो।
क्योंकि जब भी आपके क्रिएटिव आउटलेट जो तुम्हारे क्रिएटिव स्टेबिलिटी लाता है टीम में, उसके पास कुछ स्पेसेस नहीं बचते, कुछ ऑप्शन नहीं बचते, तो विंगर्स को ढूंढता है। कि उसे पता है कि अगर मैं विंगर को दूंगा तो वो ऑटोमेटिकली उसकी वो इंटेंट है कि वो प्रोग्रेस करेगा आगे। उसे पता है कि अगर मैं विंगर को ढूंढूंगा वो बंदा प्रोग्रेस करेगा, हमें आगे लेकर जाएगा, वो आगे जाएगा, उसको डिफेंस अट्रैक्ट करेगी तो हमारे लिए स्पेसेस बन जाएंगे। तो यहां पर आपका डिफेंस में तूफान मचाना बहुत तगड़ी बात हो जाती है, क्योंकि आप कभी-कभी अनप्रिडिक्टेबल बन जाते हो। लाइक उस्मान डेम्बेले अनप्रिडिक्टेबल बंदा है, ठीक है, उसकी फिनिशिंग है, वो बंदा लेफ्ट फुटेड राइट फुटेड मतलब ड्रिबल कर सकता है। तो आपके पास अगर वो एबिलिटीज है ड्रिबल करने की, टाइमिंग, वो रन्स की टाइमिंग, आपके पास स्पेस है, फिनिशिंग है, सो आर कंप्लीट winger. तुम फिर अपोजिशन के डिफेंस में आराम से तीन चार जन को अट्रैक्ट कर सकते हो, जिससे कि उनकी डिफेंस खुल जाए और बाजू वालों को स्पेस मिले। इससे ही याद आता है हमारा चौथा पॉइंट अपने टीममेट्स के लिए, टाइम और स्पेस ढूंढना। अब टाइम क्यों ढूंढना? क्योंकि बहुत सारे ऐसे गेम्स होते हैं ना जहां पर टेम्पो बहुत ज्यादा हो जाता है और एक टीम उसमें नहीं झेल पाती उसको, तो यहां पर काम आ जाता है थोड़े विंगर्स का, जो विंगर्स या किसी और कोई प्लेयर्स जो इस टेम्पो को स्लो कर पाए। तो विंगर्स स्पेशली क्यों? क्योंकि विंगर्स के पास वो स्किल सेट होता है, मतलब नेचुरली गिफ्टेड विंगर्स बहुत जो स्किल्स कर सकते हैं जिससे कि टाइम निकाल पाते हैं, वो टेम्पो को स्लो कर पाते हैं और वो स्पेसेस ऑटोमेटिकली जनरेट हो जाती हैं जब आपके पास वैसे विंगर्स हो जिससे कि वो पास दे सके और वो गोल में रिजल्ट कर सके। बट ये जो टाइम वेस्ट करने की टेक्निक्स है, अगर तुम यहाँ पर स्किल विल कर रहे हो, तुम्हारी स्किल सेट बहुत तगड़ी है, तुम नेचुरली गिफ्टेड हो, so well done, go for it, time waste करो। क्योंकि जो भी स्किल्स करता है ना, अगर उस पर जरा भी टच हो जाए, अगर तुम गिर जाओ, ए, वो ऑटोमेटिकली एक फाउल में गिना जाता है, ठीक है। मतलब रेफरीज 99% ऑफ द टाइम वो फाउल्स दे देते हैं। सो इससे टाइम अपना बचे रहता है। और कुछ टाइम ऐसा होता है जब, अ, पांच मिनट बाकी है लास्ट का और तुम सिर्फ एक गोल अप। तो तुमने देखा है बहुत सारे टीम्स टाइम वेस्ट करते हैं, गिरते हैं, मरते हैं, कोई, कोई प्लेयर स्किल विल करते हैं। तो इस टाइम पर विंगर्स अपना कुछ, अ, अनएक्सपेक्टेड कुछ करके स्किल सेट दिखा दे, रेनबो वेम्बो करो, मतलब, अ, रेबोना करो, जो करना है करो और टाइम वेस्ट करो, दैट्स इट। और अपने टीममेट्स को टाइम दो कि सोचे कि आगे क्या कर पाए हम, और अगर उनके पास बॉल आया तो वो शायद से गोल भी मार सकते हो और तुम और एक गोल अप भी हो सकते हो। सो, शायद से मुझे लगता है कि अगर तुम्हें पसंद आई होगी, समझ में आया होगा तो प्लीज लिख दो यार, और तुम्हारे फेवरेट विंगर्स कौन है ये मुझे बताओ कमेंट्स में, और प्लीज जरूर बताओ मुझे कि तुम्हें वीडियो पसंद आई या नहीं, कुछ हेल्पफुल था या नहीं, क्योंकि ऐसे वीडियो बनाऊंगा यार। अगर तुम्हें पसंद आई हो तो प्लीज शेयर भी कर दो इसे अपने दोस्तों के साथ, जो भी फुटबॉलर्स हैं, एस्पायरिंग फुटबॉलर्स हैं उनके साथ। मिलूंगा आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, peace out, जय हिंद।